subscribe कीजिए new tech easy channel को और घंटी के आइकन को दबाइए नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना new tech easy channel. मैं हूं शंकर, स्वागत करता हूं आप सभी का। तो दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो motherboard के बारे में है। दरअसल दोस्तों होता क्या है, जब हम अपना PC बिल्ड कराने जाते हैं तो जब भी हम motherboard की बात आते हैं तो हम कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सा motherboard यूज में ले, क्योंकि motherboard बहुत सारे रेंज में आने लग गए हैं आजकल। तो मैं आपका आज यही कंफ्यूजन दूर करूंगा कि ये motherboard किस वर्ग के लिए कौन सा motherboard सही रहता है, कौन सा सही नहीं रहता है, क्या इनके एडवांटेज है, क्या इनके डिसएडवांटेज है, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद में पास में आएगा एक छोटा सा नन्ना सा प्यारा सा बेल यानी घंटी का आइकन, उसको दबाना ना भूले, जिससे क्या होगा कि दोस्तों आपको हमारे नए वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों मैं बताने जा रहा हूं कि आप सीपीयू के अंदर जब भी कोई motherboard की सिलेक्शन की बात आती है तो आपको जो shopkeeper देता है वो लगा लेते हैं और shopkeeper आपको सिंपल सी बात बोलता है कि इसमें यही motherboard यूज होगा या इसमें यही लगेगा, परंतु एक्चुअली दोस्तों ऐसा होता नहीं है। इसके बहुत टाइप्स आते हैं, बहुत ही प्रकार आते हैं, जिनके बारे में हम आज जानेंगे कि कौन सा motherboard किसके लिए यूज होता है, कौन सा motherboard आपके लिए अच्छा होता है। तो दोस्तों इनके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा, तो जो आपको shopkeeper दे वो न ले। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों जो पहला motherboard होता है वो मिनी I T x, ये काफ़ी छोटे लैप्स छोटे कंप्यूटर्स के लिए होता है। यदि आप छोटा PC बिल्ड कराना चाहते हैं, अच्छा सा जो दिखने में अच्छा हो, छोटा सा बिल्ड कराना चाहते हैं, उसके लिए अच्छा होता है। और जो दूसरा होता है वो माइक्रो ए टी एक्स, यह है माइक्रो ए टी एक्स जो उससे थोड़ा सा बड़ा होता है, इसमें थोड़े स्लॉट्स ज़्यादा मिल जाते हैं। उसके बाद में जो आज के टाइम पर चल रहा है वो है स्टैंडर्ड ए टी एक्स, तो इसमें काफ़ी स्लॉट्स होते हैं, कैस काफ़ी अच्छे रैम स्लॉट्स मिल जाते हैं, जो कि आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा है। हम इसमें ग्राफिक्स लगाकर अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। ये छोटे PC के लिए हो आते हैं। ये तो ये हो गए तीन छोटे PC के लिए। उसके बाद बड़े PC के लिए आता है ई ए टी एक्स, जो काफ़ी बेहतरीन फीचर्स के साथ आता है। काफ़ी रैम स्लॉट्स होते हैं, काफ़ी ग्राफिक स्लॉट्स होते हैं, यानी PC स्लॉट्स होते हैं। तो आप इसमें गेमिंग भी खेल सकते हैं, अच्छी अपडेटिंग कर सकते हैं, बहुत ही बड़ी काम आएगा। और जो स्टैंडर्ड ए टी एक्स के बारे में बता रहा था, ये इसमें मिक्सिंग वगैरह काम अच्छे से होता है। तो चलिए दोस्तों इनके बारे में वन बाय वन करके अच्छे से अब मैं आपको बता देता हूँ कि कौन सा आपके लिए सही होगा, कौन सा आपके लिए सही नहीं होगा। दोस्तों जो पहला है मिनी I T x, तो मिनी I T x के बारे में बता दूं कि इसमें टू रैम स्लॉट्स होते हैं, दो रैम स्लॉट्स होते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, और एक पी सी ए स्लॉट्स होता है, पी सी आई स्लॉट्स होता है, और दो जो होते हैं वो यू एस बी स्लॉट्स होते हैं, जो काफ़ी कम आते हैं यू एस बी स्लॉट्स।
तो रैम, दो रैम स्लॉट्स का मतलब ये नहीं होता कि आप इसमें रैम नहीं बढ़ा सकते। तो आप अगर यदि इसकी रैम बढ़ाना चाहते हैं तो आप सोलह सोलह जीबी की दो यूज़ कर लीजिए, ये काफ़ी हो जाएगी। बत्तीस जीबी, आठ आठ जीबी की यूज़ कर लीजिए, टू टू जीबी की यूज़ कर लीजिए। नॉर्मली अभी सोलह जीबी तक ही चल रही है, नॉर्मली मैं बात कर रहा हूँ। और जो इसमें PC स्लॉट्स होता है वो एक ही होता है, मतलब आप इसमें जो ग्राफिक्स कार्ड है वो आप एक ही लगा सकते हैं, इससे ज़्यादा आप नहीं लगा सकते हैं। यदि कोई जी यू आई जी ए कार्ड आप लगाना चाहते हैं तो आप इसमें एक ही लगा सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं लगा सकते हैं। आप इसमें अच्छी अपडेटिंग वगैरह, गेमिंग वगैरह नहीं खेल सकते हैं। नॉर्मल जनरल यानी पर्पल सॉरी जनरल पर्पज़ के लिए होता है। तो दोस्तों इसके बारे में, इसके बाद हम बात कर लेते हैं सेकंड नंबर पर जो आता है माइक्रो एटी एक्स। तो माइक्रो एटी एक्स के बारे में बात करूं तो इसमें थोड़े से ज़्यादा यूएसबी स्लॉट्स होते हैं, इसमें फोर पीसीआई स्लॉट्स होते हैं जो काफ़ी अच्छे होते हैं, और जो फोर रैम स्लॉट्स होते हैं वो कभी काफ़ी अच्छे होते हैं। तो दोस्तों फोर रैम स्लॉट्स का मतलब ये हो गया कि आप इसकी रैम काफ़ी हद तक बढ़ा सकते हैं, मतलब एक में आप सोलह जी बी रखकर देखेंगे तो चार स्लॉट्स के हिसाब से आप देख लीजिए। तो दोस्तों इसमें काफ़ी अच्छी यूएसबी स्लॉट्स होते हैं और जो अच्छा फीचर है वो है फोर पीसीआई स्लॉट्स का। तो आप इसमें हर प्रकार का ग्राफिक्स कार्ड लगा सकते हैं, हर प्रकार गेमिंग कार्ड्स यूज कर सकते हैं, अच्छा वर्क कर सकते हैं, ठीक ठाक प्रोसेसिंग आपको मिल जाएगी। ये होता है इसमें। और इसके बाद जो आता है वो आता है सॉरी माइक्रो माइक्रो एटीएक्स के बाद दूसरा आता है स्टैंडर्ड एटीएक्स, जो कि वर्तमान समय में काफ़ी यूज में लिया जा रहा है। तो जो स्टैंडर्ड एटीएक्स है उसके बारे में बताऊं तो इसमें बहुत सारे बहुत ही ज़्यादा यूएसबी कनेक्शंस होते हैं, मेरा मतलब यूएसबी स्लॉट्स होते हैं और फोर रैम स्लॉट्स होते हैं, जो कि ड्यूअल चैनल भी होता है इसमें, और फोर सी चार से छः पीसीआई स्लॉट्स होते हैं। तो पीसीआई स्लॉट्स इसमें आप अच्छे से गेमिंग कर सकते हैं, वीडियो मिक्सिंग कर सकते हैं, अच्छे जी यू आई ग्राफिक्स का यूज कर सकते हैं, अच्छे ग्राफिक्स इसमें डाल सकते हैं और बहुत ही अच्छी गेमिंग, वीडियो मिक्सिंग या फिर जो हाई डेफिनेशन वर्क है वो आप कर सकते हैं, फोटोशॉप एडिटिंग वगैरह का काम आप इसमें कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर आता है चार रैम स्लॉट्स। चार रैम स्लॉट्स के बारे में यदि मैं बात करूं तो दोस्तों ये चार रैम स्लॉट्स में हम काफ़ी हद तक इसकी रैम बढ़ा सकते हैं। और रैम के बाद में बात आ जाती है मोर यूएसबी कनेक्शंस की, तो आप यूएसबी कनेक्शन का यूज़ ले सकते हैं। तो आप जानते हैं जनरल पर्पज में यूएसबी कनेक्शन का यूज़। तो इसके बाद में जो बात आ जाती है वो है बड़े PC के लिए ई ए टी एक्स। तो इसके बारे में बता दूं तो इसमें चार से दस यूएसबी कनेक्शन होते हैं, हाई क्वालिटी साउंड होता है क्योंकि इसमें हाई साउंड क्वालिटी के लिए अलग से चिप लगाई हुई होती है, मल्टीपर्पल चिप जिसको आप बोल सकते हैं। उसके बाद इसमें आठ रैम स्लॉट्स होते हैं। तो मैंने तो अभी तक इसके यूजेज नहीं देखे हैं आठ जी बी रैम स्लॉट्स के, और मैंने ना ही कभी खुद ने यूज़ लिए हैं, मैंने फोर जी रैम स्लॉट्स तक यूज़ लिए हैं। आप देख सकते हैं जब सोलह सोलह जी बी के चार लगाएंगे तो काफ़ी हद तक ज़्यादा हो जाएगा।
और पाँच से सात इसमें पीसीआई स्लॉट्स होते हैं। ये भी जिसका भी इंडिया में कोई यूज़ नहीं है, चार स्लॉट्स काफ़ी होते हैं, ड्यूअल स्लॉट्स जो है वो काफ़ी होते हैं आपके अच्छी एडिटिंग, अच्छी वर्क और हाई से हाई डेफिनेशन वर्क के लिए। तो दोस्तों इसकी जो सबसे बेहतरीन फीचर है वो क्वालिटी, क्योंकि इसमें मल्टीपर्पल जो चिप है वो लगाई हुई होती है, वो तो ये हाई वर्क अच्छे से कर लेता है। तो या इसकी यूज पड़ती है हॉस्पिटल वगैरह या फिर जो बड़ा एक बड़े कार्य होते हैं उनमें इसकी प्रोसेसिंग अच्छी होती है। तो ये इस motherboard का आप यूज़ ले सकते हैं। और दोस्तों उसके बाद मैं आपको बता दूं जो इसमें नंबर्स आते हैं वो अलग-अलग आते हैं। तो दोस्तों आप देख लेते हैं कि कौन सा यूज़ ले। तो दोस्तों सभी के लिए अलग-अलग आते हैं। यदि आप जनरेशन के हिसाब से ये होते हैं, यदि आप थर्ड जनरेशन का ले रहे हैं तो इसमें थर्ड जनरेशन के हिसाब से ही आपको ये मिलेगा। थर्ड जनरेशन का आपको motherboard मिल जाएगा। फोर्थ जनरेशन यूज ले रहे तो फोर्थ जनरेशन का मिलेगा। फाइव फिफ्थ जनरेशन ले रहे हैं तो फिफ्थ जनरेशन का आपको मिलेगा। ये जनरेशन के अकॉर्डिंग होते हैं। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी जानकारी सी मदरबोर्ड्स के बारे में। तो आप अब अच्छे से अपने motherboard का सिलेक्शन कर सकते हैं, अच्छा motherboard आप ले सकते हैं। तो PC बिल्ड कराने से पहले मेरी वीडियोस को ज़रूर देख के जाए, क्योंकि मैं हर एक मैं हर एक वीडियो में PC बिल्ड कराने से संबंधित सारी जानकारी दे रहा हूं कि आप कौन-कौन से क्या-क्या यूज़ ले, क्या-क्या आपको यूज़ नहीं लेना चाहिए, क्या-क्या यूज़ लेना चाहिए, क्या इनके एडवांटेज होते हैं, क्या इनके डिसएडवांटेज होते हैं। तो ऐसे ही आगे आने वाले वीडियो में मैं टेक्नोलॉजी की गहराई तक मैं आपको पहुंचा दूंगा। दोस्तों आप हमारी वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि आप यदि हमारी वीडियो को लाइक करते हैं तो यूट्यूब भी हमारी वीडियोज़ को प्रमोट करता है। आज के लिए दोस्तों इतना ही। चलिए दोस्तों बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। And thanks for watching my videos. Bye दोस्तों।